पुल डीटेल इन्फॉर्मिशन के साथ लेकर आए हैं हम भारत पल्म से जुड़ा हमारा ये रिपोर्ट जैसा कि आपको हमने जानकारी दी ही थी कि सच में ये फिल्म जबर्दस होने वाली है जो कि ईद के मौके पर रिलीज होने वाली है लेकिन इससे पहले Katrina Kev की तकलीफ Katrina Kev जोकी एंकल में होने वाले तकलीफ की वजह से बिमार पर गई और बिमार Katrina को फिल्म भारत का सेट चोड़ना ही बढ़ा Katrina Kev जोकी काफे जादा तकलीफ में रही वैसे आपको यह जानकार शायद ना हो लेकिन काट्रीना कैट जो अपने फिल्मों की शूटिंग के बेच नज़र आती है तो वो कई बार अखने तकलीफ को छुपाते भी है कई बार काट्रीना को हॉस्पिटल जाते पहले भी देखा गया है लेकिन इस बात को उन्होंने ठुकराया भी है पर चाहें फिल्म की शूटिंग के लिए उन्हें ऐसा करना पड़ा हो या फिल्म की शूटिंग की अलावा उन्हें रियल में आर होने का कहीं न कहीं खुद को छुपाना पड़ा कटरीना कैट ने अपना सच हमेशा लोगों से चुपाया है जब वह तकलीफ में हो पुछ सामय पहली की बात है क्ट सालों पहली की बार जब मुंबई की खार होस्पिटल में भी कटरीना कैट को स्पॉर्ट किया गया था जो की ट्रैवलिंग कउंस्चेंटली की वजह से हेल्थ में काफी जादा बदलाव आने के वज़े से हॉस्पिटल पहुंच लिए ट्रैवलिंग की वज़े से कट्रेना को होती है तकलिए मतलब आप समझ गए होंगे आखिर क्यों कट्रेना कैफ उस्पताल पुर्ण भारत की शूटिंग जो पंजाब से लेकर राजधाने दिल्ली और मुंबई से लेका दोबाई तक हुई उस फिर्म की शूटिंग के वज़े से कट्रेना कैफ को कहीं न कहीं तकलीव का सामना भी करना पड़ा ऐसे आपको जानकारी ये भी देना चाहेंगी हम कट्रेना काफी जादा फिटनिस गोल शेयर करती हैं ऐसे में फिट क कट्रेना को बेहत कम ही जिसमें देखा जाता है इस तरह से लेकिन इसके बावजोर कई बार ऐसा होता है जब कट्रेना कैफ अपने फिल्म के शूटिंग के वक्त के तकलीव को छुपाती है और उन्हें में से एक वज़ा ये भी है कि उन्होंने भारत के सेट पर हुए तकल किसी अपरिस जपी Tahirana कै बॉल्य ओड की एकत्रेस काफी जाधा मेहनती सल्मान खान यहीं कहते यहीं और इसमाइन न से जोड़ी हर इनफॉर्मेशन की बात किया चाहे तो सल्मान खान तारीफों में हमेशा अपनी बाते रख दिया करते हैं।